नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दस रुपए में ऑनलाइन देख सकेंगे जमीन से जुड़ी जानकारियां। Bihar के थानों में बनी महिला हेल्प डेस्क का उद्घाटन इस दिन करेंगे CM. सरकार की ओर से राज्य के तेरह जिलों में बच्चों के लिए भेजी गई किताबें। प्रोफेसरों के प्रमोशन पर लगी रोक हटी। सीएसके के भविष्य के कप्तान ने टीम को दिया तगड़ा झटका। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दस रुपए में ऑनलाइन देख सकेंगे जमीन से जुड़ी जानकारियां। बीते दिन यानी कि बुधवार को Bihar की राजधानी पटना के शास्त्री नगर स्थित राजस्व प्रशिक्षण संस्थान में राजस्व अभिलेखों की डिजिटल हस्ताक्षर प्रति ऑनलाइन उपलब्ध कराने संबंधी सेवा का शुभारंभ करने संबंधी कार्यक्रम को संबोधित करने के दौरान राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव सह निदेशक जय सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस वर्ष Bihar में जमीन से संबंधित राजस्व अभिलेखों की डिजिटल हस्ताक्षरित प्रति को कानूनी वैधता मिल जाएगी, जिसके बाद यह दस्तावेज न्यायालय में भी मान्य होंगे। फिलहाल इसके लिए राज्य मंत्रिमंडल की मंजूरी का इंतजार किया जा रहा है, जो कि जल्द मिलने की संभावना है। इसके लिए Bihar के अड़तीस जिलों में से अट्ठाईस जिलों में राजस्व दस्तावेजों का स्कैनिंग और डिजिटाइजेशन का कार्य किया जा रहा है। बता दें कि मान्यता मिलने के बाद कोई भी व्यक्ति डिजिटल हस्ताक्षरित ए फोर प्रति को दस रुपए का ऑनलाइन भुगतान करके वेबसाइट पर डाउनलोड कर प्राप्त कर सकता है। Bihar के थानों में बनी महिला हेल्प डेस्क का उद्घाटन इस दिन करेंगे CM. Bihar की महिलाओं को खुशखबरी देते हुए बीते दिन यानी कि बुधवार को सीआईडी में कमजोर वर्ग की एडीजी आर मल्लर विली के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब राज्य में महिलाओं और लड़कियों की समस्या को दूर करने के लिए Bihar के पाँच सौ थानों में एक हेल्प डेस्क बनाया गया है, जिस पर महिलाओं से जुड़ी किसी भी तरह की समस्या का समाधान निकाला जाएगा। अगर समस्या काउंसलिंग के जरिए खत्म होगी तो उसका निपटारा उसी हिसाब से किया जाएगा। वहीं अगर मामला पुलिस की कार्रवाई के जरिए खत्म होगी तो पुलिस की कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि इस हेल्प डेस्क का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा छब्बीस फरवरी को किया जाएगा और इस नई व्यवस्था से मिले अनुभव को देखते हुए इस व्यवस्था को भविष्य में राज्य के अन्य थानों में भी लागू किया जाएगा। सरकार की ओर से राज्य के तेरह जिलों में बच्चों के लिए भेजी गई किताबें। बीते दिन यानी कि बुधवार से Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा कक्षा दो से छह के बच्चों के लिए पाठ्य पुस्तक भेजना शुरू कर दिया गया है। इसके तहत बीते दिन राज्य के तेरह जिलों में किताबें भेजी गई है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सरकार के द्वारा बच्चों को हर हाल में सत्र शुरू होने से पहले पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध कराने की योजना बनाई गई है। मालूम हो कि इससे पहले वर्ष दो हजार अठारह से बच्चों को पुस्तक के लिए सरकार की ओर से नगद राशि उपलब्ध करवाई जाती थी, लेकिन उससे नकारात्मक परिणाम निकलने की वजह से अब बच्चों को राशि के बदले सरकार की ओर से सीधे पाठ्य पुस्तक ही उपलब्ध करवाई जा रही है। Rohtas में मालगाड़ी के तेरह डिब्बे पटरी से उतरे। Bihar के Rohtas में गया डीडीयू रेलखंड के पहलेजा और करबंदिया रेलवे स्टेशन के बीच मालगाड़ी के तेरह डिब्बे पटरी से उतर गए, जिस वजह से माल ढुलाई वाला डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के अप और डाउन लाइन पूरी तरह से बाधित हो गई है। इस हादसे को लेकर अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कई डिब्बों के कल पुर्जे भी खुलकर इधर उधर बिखर गए हैं, तो वहीं कई डिब्बे बिखरकर पास के गेहूं के खेत में चले गए हैं। डीडीयू रेलखंड के chief general manager Pawan Kumar के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मालगाड़ी के तेरह डिब्बे पटरी से उतरे थे, जिनमें से चार डिब्बे क्षतिग्रस्त हो गए हैं और ट्रैक से बहुत बाहर आ गए हैं। इसके अलावा रेलवे ट्रैक भी टूट गए हैं, जिस वजह से इसे ठीक करने में रात आठ बजे तक का समय लग सकता है। इस मांग को लेकर Rakesh Tikait आ रहे हैं Bihar. Bihar में एक तरफ जहां Bihar सरकार की कृषि नीतियों और कृषि रोड मैप का विरोध पूर्व कृषि मंत्री और रामगढ़ से RJD के विधायक सुधाकर सिंह के द्वारा लगातार किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर अब Rakesh Tikait भी किसान महापंचायत का आयोजन को लेकर Bihar आने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, किसानों की महापंचायत Bihar के चार स्थानों पर की जा रही है, जिनमें पच्चीस फरवरी को चांद कैमूर के प्रखंड मुख्यालय परिसर, छब्बीस फरवरी को भभुआ कैमूर के जिला मुख्यालय, सत्ताईस फरवरी को बक्सर जिले के चौसा में और अट्ठाईस फरवरी को बक्सर जिला के बक्सर किला मैदान में आयोजित किया जाएगा। इस किसान महापंचायत में Rakesh Tikait के साथ विधायक सुधाकर सिंह भी मौजूद रहेंगे और Bihar में एक बार फिर से सरकार में मंडी की व्यवस्था शुरू करने की मांग करेंगे। अब Bihar में नहीं चलेगी ऑटो ड्राइवर की मनमानी। Bihar के लोगों के लिए जाम की समस्या बहुत ही बड़ी समस्या होती है। इसी को देखते हुए और इससे लोगों को निजात दिलाने के लिए सरकार की ओर से सभी शहरों में ऑटो का रूट तय करने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसके लिए Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी गई है, जिसके आधार पर ही यह निर्णय लिया जाएगा कि रूट को किस प्रकार तय किया जाना है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार भीड़ भाड़ वाले इलाकों में ऑटो के परिचालन के लिए समय तय किया जा सकता है, जिसके बाद तय किए गए समय के अनुसार ही उस इलाके में ऑटो का परिचालन किया जाएगा। वहीं जिलों से रिपोर्ट मिलने के बाद इस मुद्दे को लेकर ऑटो एसोसिएशन के साथ एक बैठक की जाएगी और बातचीत कर रूट का तय किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह नियम सबसे पहले Bihar के जिन जिलों में लागू किया जाएगा उसमें पटना, गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पूर्णिया और भोजपुर जिला शामिल है। उसके बाद आने वाले समय में इस नियम को अन्य जिलों में भी लागू किया जाएगा। प्रोफेसरों के प्रमोशन पर लगी रोक हटी। विश्वविद्यालयों के शिक्षकों के लिए खुशखबरी है। दरअसल राजभवन के प्रधान सचिव आर एल चोंगथू के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि नई प्रमोशन स्कीम के अप्रूवल और सरकार के इसे लागू करने को लेकर मिले पत्र को देखते हुए पूर्व में लगाई गई रोक को वापस लेते हुए राज्य भर में विश्वविद्यालयों में पढ़ाने वाले शिक्षकों के प्रमोशन पर लगी रोक को राजभवन के द्वारा अब हटा दिया गया है। यानी कि अब शिक्षकों को करियर एडवांसमेंट स्कीम के नए प्रमोशन रेगुलेशन के तहत प्रमोशन मिल सकेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस नए नियम के लागू होने से राज्य भर में लगभग आठ सौ से ज्यादा विश्वविद्यालय में पढ़ाने वाले शिक्षकों को लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री OBC-EBC Pre Matric छात्रवृत्ति योजना के तहत राशि जारी। बहुत जल्द ही Bihar के राजकीय राजकीयकृत माध्यमिक विद्यालय में कक्षा नौ से दस तक के अध्ययनरत पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं को मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत दी जाने वाली छात्रवृत्ति राशि की भुगतान कर दी जाएगी। बता दें कि इसके लिए शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के पिछड़ा वर्ग एवं अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के द्वारा राशि विमुक्त करने का आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि यह राशि सीधे छात्र छात्राओं के बैंक खातों में भेजी जाएगी। शिक्षा विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस योजना के तहत नौ करोड़ तीन लाख एवं आठ अरब तिरानवे करोड़ संतानवे लाख रुपए स्वीकृत राशि में कुल एक अरब चार करोड़ रुपए राशि की विमुक्ति का आदेश जारी किया गया है।
Bodh Gaya आने वाले पर्यटकों को मिलेगी हर जानकारी। बोधगया आने वाले पर्यटकों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े और यहां पर्यटकों का ठहराव ज्यादा से ज्यादा दिनों तक हो, इसको देखते हुए बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के द्वारा बोधगया में टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है, जहां से अब पर्यटकों को बोधगया से जुड़ी सभी जानकारी मिल सकेगी। इस दौरान उनके साथ राज्य के कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत भी मौजूद रहे। हालांकि उद्घाटन के पहले उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर से भी सम्मानित किया गया। वहीं टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर का उद्घाटन करने के बाद डिप्टी CM Tejashwi Yadav Bodh Gaya के सांस्कृतिक केंद्र पहुंचे, जहां उन्होंने टूरिस्ट गाइड के प्रशिक्षण का इनॉग्रेशन किया। इस दौरान वहां टूरिस्ट गाइड एसोसिएशन के लोग भी मौजूद रहे। बदलते मौसम के कारण आम और लीची के उत्पादन में कमी की आशंका। Bihar में बदलते मौसम को देखते हुए कृषि वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर राज्य में ऐसी ही कुछ दिनों और तक गर्मी की स्थिति बनी रहती है तो आम और लीची के उत्पादन में कमी आ सकती है। दरअसल उच्च तापमान आम और लीची के फूलों को नुकसान पहुंचा सकता है, जिस वजह से फलों के पैदावार में कमी आ सकती है। कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा लगाए गए अनुमान के अनुसार राज्य में गर्म मौसम की अप्रत्याशित शुरुआत होने के कारण फसल में 40 से 60 प्रतिशत की हानि हो सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरे देश में आम उत्पादन के लिए Bihar चौथे नंबर पर आता है, तो वहीं लीची उत्पादन में भी राज्य का बाजार में दबदबा बना रहा है। लेकिन इस बार मौसम की स्थिति को देखते हुए ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आम और लीची के उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। शत्रुघ्न सिन्हा का Bharatiya Janata Party पर निशाना। इन दिनों Bihar में विपक्षी एकता को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से मुहिम चलाई जा रही है। वहीं बीते दिन Bihar की राजधानी पटना पहुंचे टीएमसी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा के द्वारा एक ऐसा बयान दिया गया है जिससे एक नई बहस का जन्म हो गया है। दरअसल उन्होंने बीते दिन मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि देश में विपक्षी एकता बहुत जरूरी है और विपक्षी नेता के रूप में राहुल गांधी हो सकते हैं, वहीं हमारी पार्टी की ममता बनर्जी भी हो सकती है या इसके अलावा कोई और भी विपक्षी नेता के रूप में हो सकता है। उन्होंने कहा कि अब यह सवाल नहीं है, क्योंकि यह सवाल अब पुराना हो चुका है कि विपक्षी नेता कौन होगा। अब सवाल यह उठ रहा है कि विपक्ष पूरे देश में एकजुट हो रहा है और यह बात Bharatiya Janata Party के लोग भी सोच और समझ रहे हैं, जिस वजह से अब उनके मन में भी घबराहट आ गई है। इसके साथ ही उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि अदानी मामले को लेकर जांच सही से नहीं की जा रही है, क्योंकि नरेंद्र मोदी इस मामले पर जांच नहीं करवाना चाहते हैं, लेकिन देश की जनता जानना चाहती है कि सरकार ने अडानी को कहां से सहयोग करने का काम किया है। CM पद के लिए मांझी ने Tejashwi Yadav का किया समर्थन। बीते दिन बुधवार को Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी ने गया में मीडिया से बातचीत करते हुए Bihar के CM पद के लिए Tejashwi Yadav का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा खुद कह दिया गया है कि 2025 में CM पद के उम्मीदवार Tejashwi Yadav होंगे और जिन्होंने यह बात कही है वह महागठबंधन के नेता हैं। वहीं ललन सिंह नीतीश कुमार के बनाए हुए जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। उन्होंने कहा कि हम नीतीश कुमार के साथ हैं और अगर Tejashwi Yadav CM बनते हैं तो हम उनका साथ देंगे। Tejashwi Yadav एक मैच्योर राजनीतिज्ञ हैं। वहीं CM नीतीश भी अपने वचन पर कटिबद्ध रहेंगे।
Sushil modi ने राजद को दी चेतावनी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पलटी मारने की स्थिति को लेकर Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा उन पर तंज कसते हुए कहा गया है कि नीतीश कुमार के द्वारा एक बार फिर से राजद को धोखा देने की तैयारी की जा रही है। उन्होंने कहा कि कुछ समय पहले खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि उनका उत्तराधिकारी Tejashwi Yadav होंगे। वहीं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और के सी त्यागी कह रहे हैं कि इस तरह का कोई फैसला नहीं लिया गया है, इसका निर्णय दो हज़ार पच्चीस में लिया जाएगा। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार को जनता के सामने यह स्पष्ट कर देना चाहिए कि दो हज़ार पच्चीस में मुख्यमंत्री पद का दावेदार कौन होगा। वहीं ऐसी स्थिति को देखते हुए राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को भी अपनी चुप्पी तोड़नी चाहिए और जेडीयू के पांच सात विधायकों को तोड़कर अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाने का सपना पूरा कर लेना चाहिए। सीएसके के भविष्य के कप्तान ने टीम को दिया तगड़ा झटका। सीएसके के भविष्य के कप्तान बेन स्टोक्स आयरलैंड के विरुद्ध टेस्ट सीरीज और एसएस की तैयारियों के लिए आगामी आईपीएल से जल्द स्वदेश लौटेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईपीएल का फाइनल तेईस मई को खेला जाना है। वहीं इंग्लैंड की टीम एक जून से आयरलैंड के विरुद्ध टेस्ट मैच खेलेगी और उसके बाद सोलह जून से उसे ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध एसएच सीरीज खेलनी है, जिसे लेकर बेन स्टोक्स का कहना है कि वह इन दोनों सीरीज को जरूर खेलेंगे और वह सुनिश्चित करेंगे कि दोनों सीरीज के लिए उन्हें पर्याप्त समय मिले। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि वह संभवतः प्रत्येक खिलाड़ी से बात करेंगे और पूछेंगे कि उन्हें एसएस के लिए तैयारी रहने के लिए क्या जरूरत है, क्योंकि यह सोचना काफी जरूरी है कि खिलाड़ी क्या चाहते हैं। जाहिर तौर पर आयरलैंड के खिलाफ सीरीज से ज्यादा बड़ी एसएस सीरीज है और अगर बेन स्टोक्स यह दोनों मैच खेलते हैं तो ऐसी आशंका जताई जा रही है कि वह आईपीएल नहीं खेलेंगे। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मृत्युंजय कुमार, अमर आजाद, नन्नू गोलू कुमार, धर्मवीर भक्ता, योगेंद्र रजक, पवन सिंह, कुमारी संजना, अनवर करीम खान, कन्हैया कुमार, शंकर मुखिया, कविता कुमारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, मुटु रंगीला, अर्जुन राम, महमूद अंसारी, इंद्रजीत कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार उपेंद्र कुशवाहा के नमन यात्रा से उन्हें राजनीतिक फायदा मिलेगी या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news, और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।